प्रिय विद्यार्थियों, आज हम एमए फाइनल का सातवां प्रश्न पत्र अंतर्राष्ट्रीय कानून के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय कानून के अध्ययन का महत्व एवं आवश्यकता के बारे में चर्चा करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय रंगमंच पर वर्तमान में कोई भी राज्य दूसरे राज्य से अलग रहकर अपना एकाकी जीवन नहीं जी सकता। अरस्तु की एक परिभाषा भलीभांति याद आती है मुझे, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि मनुष्य सामाजिक प्राणी है और वो समाज में रहता है, उसको एक दूसरे की आवश्यकता होती है। यदि कोई व्यक्ति समाज से बाहर रहता है तो वो या तो देवता हो सकता है या फिर पशु। अरस्तु की यही परिभाषा यदि हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखें तो विभिन्न राज्यों के आपसी संबंधों पर लागू की जा सकती है। कोई भी एक राष्ट्र अपने आप को विभिन्न या दूसरे राष्ट्रों से अलग रखकर अपने आप को एकाकी जीवित नहीं रख सकते। वर्तमान में वैसे भी वैज्ञानिक आविष्कार और यातायात तथा संचार साधनों के विकास के कारण विश्व में सभी राष्ट्र एक दूसरे के बहुत निकट आ गए हैं और भूमंडल के किसी भाग में होने वाली घटना का प्रभाव दूसरे भाग पर अवश्य पड़ता है। 21वीं शताब्दी में इंटरनेट का इतना व्यापक विकास और प्रसार हो चुका है कि इसने संपूर्ण देश काल की भौगोलिक सीमाएँ खत्म कर दी हैं। इंटरनेट रूपी ढांचे ने तो दुनिया का नक्शा ही बदल दिया। आज गाँव, शहर, जिला, प्रदेश, देश, उपमहाद्वीप जैसी अवधारणाएँ बेमतलब सी दिखाई देने लगी है। साधारणतः एक देश के निवासी दूसरे देशों के भूभागों में आते जाते हैं। कोई भी राज्य अपनी सीमाओं को इतनी दृढ़ता के साथ बाँध नहीं सकता कि किसी दूसरे देश के निवासी उसकी राज्य में कदापि प्रवेश न कर सकें। और विदेशों से व्यापार की कड़ी इस आवश्यकता को और भी बढ़ा देती है। एक राज्य का दूसरे राज्य से परस्पर संबंध बना रहे विश्व अर्थव्यवस्था के लिए ये अत्यंत आवश्यकता है। और विश्व अर्थव्यवस्था में आए खुलेपन, आपसी जुड़ाव और परस्पर निर्भरता के फैलाव की प्रक्रिया के तेज विस्तार ने विश्व अर्थव्यवस्था में बदलाव ला दिए हैं। आर्थिक, सांस्कृतिक, वैज्ञानिक, प्राविधिक, शैक्षणिक, राजनीतिक आवश्यकताओं के कारण विभिन्न देशों के पारस्परिक संबंध इतने प्रगाढ़ हो रहे हैं कि इस समय कोई भी सभ्य राष्ट्र दूसरे राज्यों से सर्वथा पृथक रहकर न तो अपना जीवन यापन कर सकता है और न ही किसी प्रकार की कोई उन्नति कर सकता है। तो राष्ट्रों की पारस्परिक निर्भरता एक ऐसा यथार्थ है जिसकी उपेक्षा नहीं की जा सकती।
जिस प्रकार मनुष्य अपने क्रियाकलापों को नियमित करने वाले कानूनों तथा परंपराओं के बिना समाज में जीवन यापन नहीं कर सकता, उसी प्रकार एक राष्ट्र भी अपने आचरण को नियमित करने वाली परंपराओं और रूढ़ियों के बिना परस्पर संसर्ग स्थापित नहीं कर सकता। जिस प्रकार एक राज्य के नागरिकों के आपसी संबंध और व्यवहार उस राज्य के देशी या राष्ट्रीय कानून से नियंत्रित होते हैं, उसी प्रकार अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में विभिन्न राज्यों के आपसी संबंधों का नियमन अंतर्राष्ट्रीय कानून द्वारा होना चाहिए। यदि सभ्य और संप्रभु राष्ट्र अपने व्यवहार के लिए स्वीकार किए गए परंपरागत और नवस्थापित नियमों को ठुकराते हैं तो फिर सभ्य और असभ्य राज्य का अंतर कोई मायने नहीं रखता। अंतर्राष्ट्रीय कानून के अध्ययन का महत्व और उसके आवश्यकता भी जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। अंतर्राष्ट्रीय कानून का अध्ययन बिल्कुल निरर्थक समझा जाता था बीसवीं शताब्दी के आसपास में। इस विषय के अस्तित्व में भी कोई संदेह प्रकट किया जाना बड़ी बात नहीं थी। सन 1907 में जब अंतर्राष्ट्रीय कानून के विभिन्न पहलुओं पर नियमों के निर्माण के लिए दूसरा हेग सम्मेलन बुलाया गया तो पश्चिमी देशों के कतिपय उच्च सैनिक अधिकारियों ने इस विषय के बारे में यह मंतव्य प्रकट किया कि तथाकथित अंतर्राष्ट्रीय कानून प्रोफेसरों तथा किताबी कीड़ों के दिमाग की उपज है। इन नियमों से वे स्थल एवं जल सेनाओं के सेनाध्यक्षों को कुछ कार्य करने से रोकना चाहते हैं। ऐसे नियम बिल्कुल बेकार हैं क्योंकि इनका पालन कराने वाली कोई राजनीतिक सत्ता या शक्ति नहीं है। किंतु एक शताब्दी में न केवल अंतर्राष्ट्रीय कानून की सत्ता स्वीकार की जाने लगी है, अपितु इसका अध्ययन और पालन भी आवश्यक समझा जाने लगा है। दो विश्व युद्धों ने अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में अराजकता के दुष्परिणामों को सुस्पष्ट करते हुए इसमें कानून की प्रतिष्ठा बढ़ाने और इसके पालन की अनिवार्यता पर बहुत बल दिया है। इस समय मनुष्य के लिए संताप और चिंता का सबसे बड़ा विषय है कि गोर्की ने जैसा कहा है कि वह आकाश में पक्षियों की तरह उड़ सकता है, समुद्र में मछलियों की तरह तैर सकता है, किंतु यह नहीं जानता कि पृथ्वी पर कैसे रहना चाहिए। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि संपूर्ण विश्व विध्वंसकारी अणुबमों तथा प्रलयंकर प्रक्षेपास्त्रों की विभीषिका अब उसे बाधित करने लगी है कि वह अंतर्राष्ट्रीय कानून की सत्ता को स्वीकार करे, इसकी प्रतिष्ठा बढ़ाए, इसका पालन सब राज्यों के लिए अनिवार्य समझा जाए। इसलिए वर्तमान में सभी राजनेता, विचारक और कूटनीतिज्ञ इस प्रश्न पर सहमत हैं कि अंतर्राष्ट्रीय कानून का पालन आवश्यक है।
तो इसकी आवश्यकता और महत्ता निम्न बिंदुओं के आधार पर हम देख सकते हैं। अराजकता से बचाव। मनुस्मृति में कहा गया है कि मानव को पारस्परिक संगठन बनाने के लिए अथवा राष्ट्र के रूप में संगठित होने के लिए आपस में पारस्परिक व्यवहार के लिए कुछ नियमों का निर्माण करना पड़ता है और उन नियमों का पालन करना पड़ता है, वरना अराजकता की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। अव्यवस्था, अशांति, अराजकता तथा अनिश्चिततापूर्ण परिस्थितियों के निराकरण के अनेक प्रयासों में अंतर्राष्ट्रीय कानून का अनुशीलन विशेष रूप से महत्व रखता है। अगला बिंदु हम देखेंगे शक्ति संघर्ष को परिसीमित करना। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को मोर्गेंथो ने भी शक्ति के लिए संघर्ष कहा है। तो शक्ति संघर्ष की इस राजनीति में छोटे एवं बड़े राज्य अपने राष्ट्रीय हितों की पूर्ति के लिए कार्यरत रहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय संघर्ष को अंतर्राष्ट्रीय कानून के प्रतिबंध द्वारा सीमित दायरे में रखा जाता है। चाहे छोटा राज्य हो अथवा बड़ा, किसी भी कार्यकलाप को करने से पहले यह विचार कर लेता है कि क्या उसकी नीतियों से अंतर्राष्ट्रीय कानून की उपेक्षा हो रही है, और यदि है तो वो अपने कार्यकलापों को सीमित कर लेता है। विश्व शांति के आधार को तैयार करना भी अंतर्राष्ट्रीय कानून का महत्वपूर्ण कार्य माना जाता है। तो विश्व शांति एक अप्रतिम आवश्यकता है आज के युग की। अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के द्वारा राष्ट्रों के व्यवहार हेतु सामान्य नियमों का सार्वभौमिक निर्धारण किया जाता है। यदि विश्व के समस्त राज्य अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का समान भाव से आदर करने लग जाएं तो राज्यों के बीच होने वाले मतभेदों एवं संघर्षों को टाला जा सकता है। अंतर्राष्ट्रीय कानून एक ऐसे विश्व का निर्माण करने का साधन हो सकता है जिसमें संघर्षों के बजाय सहयोग का प्राबल्य हो। विश्व सरकार की प्राथमिकता की आवश्यकता भी आजकल जान पड़ती है। प्रसिद्ध दार्शनिक रसेल के अनुसार विश्व सरकार के द्वारा ही विश्व शांति की स्थापना की जा सकती है। जब तक राष्ट्रों में उग्र राष्ट्रीयता एवं संप्रभुता की भावना विद्यमान रहेगी, विश्व सरकार एक सपना ही बना रहेगा। किंतु यदि अंतर्राष्ट्रीय कानून की पर्याप्त रचना की जाए तो विभिन्न राज्यों में इसके प्रयोग के लाभों का समुचित प्रसार किया जाए तो राज्य सहज में इसका प्रयोग करने लग जाएंगे।
उग्र संप्रभुता, जिसका अंततोगत्वा परिणाम युद्ध होता है, का निश्चित रूप से परित्याग होगा और निकट भविष्य में विश्व सरकार की धारणा की पूर्ति की जा सकेगी। आणविक तथा संहारक शस्त्रों से सुरक्षित, सुरक्षा करना भी अंतर्राष्ट्रीय कानून का दायित्व है। विज्ञान तथा तकनीकी विकास के परिणाम स्वरूप विभिन्न राष्ट्रों के पास संहारक शस्त्रों की मात्रा में भयानक वृद्धि हो चुकी है। विश्व की महान शक्तियों के मध्य संहारक शस्त्रों के निर्माण की भयानक प्रतिस्पर्धा चल रही है। आज संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, चीन, फ्रांस तथा ब्रिटेन के पास आणविक एवं हाइड्रोजन शस्त्रों का विशाल भंडार है। विभिन्न राष्ट्रों में आपसी मनमुटाव के कारण शस्त्रीकरण प्रतिस्पर्धा को रोका नहीं जा सकता। निशस्त्रीकरण के लिए किए गए विभिन्न प्रयास असफल हुए हैं। ऐसी स्थिति में अंतर्राष्ट्रीय कानून ही मानवता को सुरक्षा प्रदान कर सकते हैं। इस समय इन कानूनों के द्वारा ही युद्धों में विषैले एवं भयानक शस्त्रों के प्रयोग पर प्रतिबंध लगाए गए हैं। इसी तरह से युद्धों का न्यायपूर्वक संचालन भी अंतर्राष्ट्रीय कानून की आवश्यकता पर जोर देता है। जिस प्रकार राष्ट्रीय कानून की उपस्थिति में भी छोटे मोटे मतभेदों को लेकर व्यक्तियों में संघर्ष उत्पन्न हो जाते हैं, उसी प्रकार अंतर्राष्ट्रीय नियमों के उपरांत भी विभिन्न राज्यों के मध्य राष्ट्रीय हितों के महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर अत्यधिक मतभेद पैदा हो जाते हैं और युद्ध प्रारंभ हो जाते हैं। अभी वह स्थिति नहीं आई है कि युद्धों का समूल परित्याग हो जाए। विभिन्न राज्यों के मध्य चलने वाले युद्धों को अंतर्राष्ट्रीय कानून के द्वारा व्यावहारिकता प्रदान की जाती है। युद्ध करना अपराध नहीं है, किंतु युद्ध में अंतर्राष्ट्रीय कानून की उपेक्षा करना घोर निंदनीय अपराध माना जाता है। यदि युद्ध का संचालन करने के लिए पर्याप्त कानून न हो तो युद्धग्रस्त राष्ट्रों की जनता को अपार क्षति उठानी पड़ सकती है। फिर है राष्ट्रों के मध्य आर्थिक एवं व्यावसायिक क्रियाकलापों का संचालन करना, वैज्ञानिक आविष्कारों, यातायात एवं संचार के साधनों की अभूतपूर्व उन्नति के कारण सब देशों के संबंध एक दूसरे के साथ बढ़ रहे हैं। एक दूसरे पर निर्भरता में निरंतर वृद्धि हो रही है। आर्थिक, व्यापारिक, प्राविधिक, शैक्षणिक, राजनीतिक आवश्यकताओं के कारण विभिन्न देशों के पारस्परिक संबंध इतने प्रगाढ़ हो रहे हैं कि इस समय कोई भी सभ्य राष्ट्र दूसरे राष्ट्रों से सर्वथा पृथक रहकर न तो किसी प्रकार की उन्नति कर सकता है और न अपना चहुमुखी विकास ही। आज छोटे और बड़े सभी राज्य आपसी लेन देन और आदान प्रदान द्वारा ही अपनी ज़रूरतों को पूरा कर पाते हैं।
राज्यों के बीच व्यापार दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। इन सारी स्थितियों का सुविधापूर्वक संचालन अंतर्राष्ट्रीय विधि के अभाव में आसानी से किया जाना असंभव ही प्रतीत होता है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कूटनीतिक गतिविधियों का संचालन भी हमें देखने को मिलता है। विभिन्न राज्यों के आपसी संबंधों का संचालन कूटनीतिक प्रतिनिधियों द्वारा किया जाता है। एक राज्य के राजनयिक प्रतिनिधि दूसरे राज्य में निवास करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय कानून के अभाव में राजनयिक प्रतिनिधियों का कार्य अत्यंत दुष्कर हो जाएगा। इनके समस्त गतिविधियों का निर्धारण वियना अभिसमय द्वारा किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के कार्य को सरल बनाने का काम अंतर्राष्ट्रीय कानून करते हैं। प्राय राष्ट्रों के मध्य जो विभिन्न विवाद उत्पन्न होते हैं, उनका निर्धारण अधिग्रहण न्यायालय, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, पंच निर्णय द्वारा किया जाता है। इनके निर्णयों का आधार प्रचलित अंतर्राष्ट्रीय कानून के स्वीकृत सिद्धांत ही होते हैं। अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के अभाव में न्यायालयों का कार्य कठिन हो जाएगा और साइबर क्राइम को नियंत्रित करने के लिए भी अंतर्राष्ट्रीय कानून बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। वर्तमान की सबसे बड़ी समस्या है साइबर क्राइम, और जो एक बहुत ही जटिल और व्यापक विषय बन गया है। तकनीक के साथ विकसित और यह परिवर्तित हो रहा है। इस बारे में कानून बनाने को लेकर समस्या तो और भी जटिल है, क्योंकि इस तरह के अपराध किसी एक राज्य या देश की सीमा में नहीं होते हैं। इन अपराधों को कहीं भी, यानी किसी भी देश प्रदेश की सीमा में बैठकर उसी प्रदेश या देश या विश्व के किसी अन्य देश या प्रदेश की सीमा में किया जा सकता है। साइबर अपराध या कंप्यूटर अपराधों को दो हिस्सों में बांटा जा सकता है। एक कंप्यूटर के साथ किए जाने वाले अपराध और दूसरे कंप्यूटर के ज़रिए किए जाने वाले अपराध। व्यापार के लिए उपलब्ध जानकारियों की चोरी, क्रेडिट कार्ड आदि के उपयोग के समय उपलब्ध जानकारी के आधार पर जालसाजी और हेराफेरी आदि साइबर या कंप्यूटर अपराध के दायरे में आते हैं। तो साइबर अपराधों की रोकथाम के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कानूनों का निर्माण करना बहुत अधिक आवश्यक हो गया है। United Nations Commission on International Law ने उन्नीस सौ छियानवे में इलेक्ट्रॉनिक्स कॉमर्स के बारे में एक मॉडल लॉ स्वीकार किया था। संयुक्त राष्ट्र महासभा में 30 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को एक प्रस्ताव पारित करके सदस्य राष्ट्रों से आग्रह किया कि इस तरह का कानून बनाने या इस मॉडल लॉ के अनुरूप अपने कानूनों में फेरबदल पर विचार करें। तो अंतर्राष्ट्रीय कानून का महत्व दूसरे विश्व युद्ध के बाद तो और भी ज़्यादा बढ़ गया है और वर्तमान में युद्ध की जो त्रस्त मानवता की रक्षा का कार्य है, वो अंतर्राष्ट्रीय कानून के द्वारा ही हो सकता है और उसी के द्वारा संभव है।
एच एम जैन ने अंतर्राष्ट्रीय कानून की आवश्यकता को महसूस करते हुए लिखा था कि किसी भी समाज में उसके सदस्यों के पारस्परिक संबंधों को नियमित करने के लिए विधि की आवश्यकता होती है। बिना विधि के संगठित समाज संभव नहीं हो सकता। अंतर्राष्ट्रीय समाज में राज्यों के पारस्परिक संबंधों को नियमित करने के लिए भी विधि आवश्यक है। अंतर्राष्ट्रीय समाज की निम्नलिखित विशेषताओं के कारण अंतर्राष्ट्रीय विधि की आवश्यकता होती है। सभी सदस्यों में सह अस्तित्व आवश्यक है और ये राज्य स्वतंत्र एवं संप्रभु है तथा वैधानिक रूप से एक दूसरे के समान भी है। इन राज्यों में आपस में निरंतर संपर्क, सहयोग तथा संघर्ष पाया जाता है और परिणाम स्वरूप इनमें परस्पर अधिकारों और कर्तव्यों का संबंध होना स्वाभाविक है। राज्यों के अधिकारों और कर्तव्यों को निर्धारित करने के लिए ही अंतर्राष्ट्रीय विधि का जन्म हुआ है। तो इस तरह से एच एम जैन ने जो बात कही है वो निश्चित रूप से महत्वपूर्ण है, क्योंकि उन्होंने कहा जो विभिन्न राज्य हैं, विभिन्न देश हैं, उनके आपसी संबंधों को नियमित करने के लिए और सह अस्तित्व के लिए तथा संघर्ष को रोकने के लिए और आपस में सहयोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय कानूनों की अत्यंत आवश्यकता है। धन्यवाद।